Hello guys, welcome to vision online study. I am Yuvraj Malik and आज हम बात करने वाले हैं यूपी टेट के बारे में और साथ साथ मीटिंग में जो भी हुआ उसके बारे में भी, और कुछ प्रश्न उत्तर जो कि कमेंट पर या व्हाट्सएप पर सबसे ज़्यादा लोगों ने पूछे हैं उन सभी को डिस्कस करेंगे, क्योंकि उनका आंसर मुझे भी नहीं पता दोस्तों। डिस्कस करेंगे और आपकी जो राय है वो राय नीचे लिखकर आप मुझे बता सकते हैं कि आप इस बारे में क्या सोचते हैं। तो आज का जो हमारा सेशन है वो यूपी टेट पर आधारित है और शिक्षक भर्ती परीक्षा पर आधारित है। इन दो चीज़ों पर आधारित प्रश्न उत्तर को मैंने यहाँ पर लिया है। साथ ही साथ आप देख सकते हैं और क्या आपकी राय है ये भी बताएँ। और अगर आप इनसे रिलेटेड हो, अगर आपने यूपी टेट के उन 12 लाख लोगों में से हो जिन्होंने प्राइमरी का पेपर भरा है, या फिर आप भी शिक्षक भर्ती का परीक्षा का पेपर देने वाले हो, यानी आपने बीएड किया हुआ है या फिर आपने बीटीसी किया हुआ है या आप शिक्षा मित्र हो सकते हैं, तो अगर आप इनसे रिलेटेड हो तो ये वीडियो पूरी देखना, आपको बहुत कुछ इस पर जानने को मिल सकता है। सो, मेरा जो नंबर वन क्वेश्चन है जो बच्चों ने पूछा है वो है सत्तानवे हज़ार को पदों को कम करके अड़सठ पाँच सौ क्या कर दिया गया है, क्या ये बात सच है? तो जी हाँ, यह बात बिल्कुल सच है। प्रभात सर ने सत्तानवे हज़ार पदों को कम करते हुए यही बोला है कि पिछले पद इसमें बढ़ाए नहीं जाएंगे। तो अब उन सत्ताईस हज़ार पदों का क्या होगा जो पिछली वैकेंसी के खाली हैं? तो मैं आपको बता दूं कि उनमें से कुछ जो कि अब जांच चल रही है और जिनके पूर्व मूल्यांकन होगा, आगे पीछे हो सकता है कि कुछ लोगों की 100, 200, 300, 500 लोगों को उन्हें और जॉब देनी पड़े, इस वजह से अभी उन पदों को टच नहीं किया गया है और उनको फ्यूचर के लिए बचा के रखा गया है। जैसा कि हमने सस्टेनेबल डेवलपमेंट नाम से एक टर्म सुनी होगी, ठीक है, उसमें क्या होता है कि कुछ चीज़ों को हम बचा के रखते हैं ताकि उसका फ्यूचर में यूज़ किया जा सके। तो सत्ताईस हज़ार भी पद भी कुछ इसी तरह काम में आने वाले हैं जो बीजेपी को मुसीबत से बचाएंगे। ठीक है दोस्तों, तो सत्तानवे हज़ार पदों को कंफर्म न्यूज़ है कि अट्ठारह हज़ार पाँच सौ में ही कर दिया गया है। अगली भर्ती जो आएगी वो भी अट्ठारह हज़ार पाँच सौ पदों पर ही होगी। आगे चलते हैं, बच्चे बचे सॉरी बचे पच्चीस से सत्ताईस हज़ार पद तीस तैंतीस परसेंट को मिल सकते हैं। ये किसी ने मेरे से पूछा था जिसके नंबर शायद वो कहते मेरे अट्ठावन नंबर हैं, उन्होंने फॉर्म भी भरा है दोबारा रीचेकिंग का। तो उन्होंने पूछा था कि जो बचे हुए पद हैं क्या वो तीस तैंतीस को मिल सकते हैं? तो मेरा जवाब है नहीं। अगर वो पास हो गए तो वो पद उनको होगा, मतलब कि उन्होंने कॉपी रीचेकिंग कराई है और, और रीचेकिंग में वो पास हो जाते हैं तो डेफिनेटली बचे हुए पद में से उनको जॉब ज़रूर मिलेगी। लेकिन अगर वो पास नहीं होते तो तीस तैंतीस वालों को जॉब फ़िलहाल नहीं मिल सकती। अच्छा यही है कि आप 6 जनवरी को होने वाली शिक्षक भर्ती परीक्षा की तैयारी कीजिए। नेक्स्ट, क्या अट्ठारह अक्टूबर को टेट हो पाएगा? बहुत सारी न्यूज़ चल रही है कि 18 अक्टूबर को बहुत सारे और भी एग्ज़ाम हैं, तो उसमें मैं आपको पहले तो क्लियर कर दूं कि वीडियो का एग्ज़ाम 18 तारीख को होने के चांसेस ज़ीरो के बराबर है। अगर होंगे भी तो बीजेपी वीडियो के एग्ज़ाम को साइड करने वाली है। और ये मैं मानता हूँ कि 18 लाख लोगों का इंतज़ाम करना है उन्हें इतनी जल्दी, तो क्या उनके पास सही चीज़ें उपलब्ध हो चुकी हैं कि मतलब कहने का मतलब है कि मान लो कि 18 लाख जनों का एडमिट कार्ड निकालने में ही मुझे लगता है इस सरकार के पसीने छूट जाने वाले हैं, क्योंकि आप सभी को पता है जिस जिसने फॉर्म भरा है वो किस तरह से भरा है, दो दो वीक उन्हें लग गए हैं फॉर्म भरने में। तो जब एडमिट कार्ड होगा एक साथ लाखों जने एक ही सर्वर पर जाएंगे तो क्या होने वाला है। लेकिन फ़िलहाल 18 अक्टूबर से आगे डेट नहीं बढ़ाई जाएगी, जो कुछ भी होगा 18 अक्टूबर से आगे डेट नहीं बढ़ेगी, 18 अक्टूबर को एग्ज़ाम होगा। और वीडियो का एग्ज़ाम की अभी कोई फाइनल डेट नहीं आई है, कंफ्यूज नहीं होना है। हाँ, ऐसा सुनने में आया था कि 18 अक्टूबर को वीडियो का एग्ज़ाम होगा, लेकिन यह कोई कंफर्म न्यूज़ नहीं थी। ठीक है दोस्तों, तो 18 अक्टूबर को टेट का एग्ज़ाम 101% होने वाला है। आगे चलते हैं, शिक्षक भर्ती चुनाव से पहले हो पाएगी, ये भी किसी ने पूछा था, तो इसके बारे में डिस्कस कर सकते हैं। मुश्किल है, शिक्षक भर्ती परीक्षा एग्ज़ाम से पहले हो सकती है, लेकिन शिक्षक भर्ती एग्ज़ाम से पहले नहीं हो पाएगी। आगे चलते हैं, कट ऑफ होगी या नहीं होगी। देखो, जहाँ तक बात है, मैं आपको अगर परसेंटेज में बताऊं तो 90% चांस है कि कट ऑफ होगी और 10% चांस है कि कट ऑफ नहीं होगी। तो इसका उत्तर क्या है वो आप हमें बताओ, आप क्या चाहते हैं, कट ऑफ होनी चाहिए या कट ऑफ नहीं होनी चाहिए। नेक्स्ट, क्या एग्ज़ाम OMR पर होगा? जी हाँ, फिलहाल जैसा सुनने में आ रहा है अधिकारियों के द्वारा कि इस बार वो लिखित परीक्षा का रिस्क नहीं लेंगे, एग्ज़ाम OMR पर होगा, मतलब MCQ base होगा। बाकी ये पता लगेगा यूपी टेट के एग्ज़ाम के बाद, जब थोड़े से जो अधिकारी हैं वो खाली होंगे, फिर वो इस बारे में सोचेंगे कि एग्ज़ाम OMR पर ही कराना है। वैसे इसमें भी यही है कि 100% एग्ज़ाम OMR पर ही होगा। पिछले बार का जो रिजल्ट सेशन था, जब रिजल्ट हम देखते हैं तो हमें लगता है ये रिजल्ट है, मतलब कि संधि का आंसर स्वर संधि आ रहा है। हम दीर्घ गुण वृद्धि वैसे ही पढ़कर आए थे क्या, हम स्वर संधि लिख देते यार, हमें क्या प्रॉब्लम थी। तो रिजल्ट बहुत बेकार था, लिखित परीक्षा ही बहुत बेकार थी। एग्ज़ाम OMR पर ही होगा, ये हम बता सकते हैं। बाकी अगर दिमाग फिर ख़राब हो जाए सरकार का तो कह नहीं सकते। ओवरऑल जो मेन मेन क्वेश्चन थे उसको हमने डिस्कस कर लिया। इन सभी क्वेश्चंस के बारे में आप क्या सोचते हैं और कट ऑफ होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, आप बताएं। साथ ही साथ एग्ज़ाम OMR पर होना चाहिए या लिखित होना चाहिए, ये भी आप बताएं। इसके अलावा इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी सवाल हो तो नीचे कमेंट कीजिए, उसका उत्तर आपको तुरंत मिलेगा। आज के लिए इतना ही, बाय बाय।